किसान भाइयों नमस्कार। मैं आपके अपने YouTube channel doctor किसान में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। किसान भाइयों, आज हम एक वैरायटी के ऊपर बात करेंगे जो कि पूसा अनुसंधान के द्वारा इसी साल निकाली गई है। वह वैरायटी है पूसा बासमती 1847। जो ये हमारा पूरा प्लॉट लगा हुआ है, ये पूसा बासमती 1847 का ही लगा हुआ है। किसान भाइयों, आज इस वैरायटी को लगे हुए इस प्लॉट में लगभग 16 दिन हो चुके हैं। जब हमने ये वैरायटी लगवाई थी तो हमने इस बात का विशेष कर ध्यान रखा कि पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखनी है। लंबाई और चौड़ाई दोनों को हमने मेंटेन करा, क्योंकि हमें सीड के लिए तैयार करना है। ये हमारा पूरा प्लॉट जो लगा हुआ है, इससे हम सीड तैयार करेंगे, जिससे कि जो हमारे किसान भाई भाई हैं उनके लिए अगले साल को हम सीड दे चुके हैं। तो किसान भाइयों, आज हम आपको दिखाते हैं कि एक एक पौधे में कितने कितने किल्ले निकले आई हैं। देखिए, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आ रहा है। यदि हम इन्हें गिने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, लगभग पंद्रह से बीस किले हैं। और ये हर पौधे की कहानी है, ऐसा नहीं कि मैंने आपको एक पौधा दिखा दिया। देखिए देखिए, बहुत अच्छा रेस्पॉन्स आ रहा है। किसान भाइयों, इस वैरायटी की मुख्य विशेषताएं जो हैं वो हैं झोंका एवं झुलसा रोग रोधी वैरायटी। इस वैरायटी में जो धान में मुख्य रूप से दो रोग आते हैं, झुलसा एवं झोंका रोग, वो इस वैरायटी में नहीं आएंगे, जिससे कि किसानों को कम दवाइयाँ लगानी पड़ेंगी, कम लागत लगानी पड़ेगी और अधिक मुनाफा मिलेगा। किसान भाइयों, यदि हम इसके समय की बात करें तो यह यह है लगभग 1509 के मुकाबले चार से पाँच दिन अधिक तैयार होने में लेगी। और यदि इसकी पैदावार की बात करें तो यह लगभग 1509 के मुकाबले एक एकड़ में पाँच कुंटल तक अधिक पैदावार देती है। और किसान भाइयों, मैं आपको बता देता हूं, अब तक हमने इसमें केवल एक डोज लगाई है, जिसमें हमने आधे किलो बीघा का सल्फर लगाया था, 100 ग्राम बीघा का फंगिसाइड लगाया था, 5 किलो बीघा का यूरिया डाला था, 2 किलो बीघा का अपना जाइम डाला था और 100 ग्राम बीघा का ह्यूमिक प्लस फ्लूविक एसिड डाला था। यह हमारी पहली डोज थी। अब हम इसमें दूसरी डोज लगाने की तैयारी कर रहे हैं। किसान भाइयों, हम समय समय पर आप सभी लोगों को इसी तरह जानकारी देते रहेंगे।